गुजरात वर्सेस लखनऊ का आज मैच है और ये तो एक तरफा वाला मैच है, आप तो इसमें ग्रैंड लीग भी जीत सकते हो। अगर आपने थोड़ा सा वीडियो देख लिया ना तो पक्का आज ग्रैंड लीग जीत जाओगे, क्योंकि एक तरफा मैच होगा। और कल का मैच जो दिल्ली वाला जो मैच था उसमें ने जो मैंने आप लोगों को प्रिडिक्शन दिया था, खलील अहमद, करण शर्मा अगर खेलेगा, रिस्की पिक है मेरी टीम में, कंफर्म रहेगा। पता है सब लोग सिराज को लेके आया था, सिराज नो डाउट हर मैच में अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा था, लेकिन मैंने अपनी टीम में सिराज को नहीं रखा, मैंने अपनी टीम में करण शर्मा को रखा। और पता है करण शर्मा ने हमें अच्छे खासे पॉइंट देके गया और हम लोग वन साइडेड जीते थे, वन साइडेड। मेरे यूजर ने भाई दो दो लाख तीन तीन लाख Vision11 पे इन्वेस्टमेंट किया था और उनको इतने सारे प्रॉफिट हुआ। बट क्या ही बोलें, बस अक्षर पटेल को विकेट नहीं मिला, जो मुझे दुख हुआ, क्योंकि दिल्ली के ग्राउंड पे हमेशा अक्षर पटेल विकेट लेके जाता, हमेशा अक्षर पटेल विकेट लेके जाता, हमेशा, और रन से भी पॉइंट देके जाता। और आपने देखा होगा लास्ट में जब उसका आया बैटिंग आते ही सबसे पहले सिक्स लगाया, तो बैटिंग भी थोड़ा सा लेट आया क्योंकि फिलिप साल्ट ने इतने रन बना दिए कि बैटिंग आने का चांस ही नहीं मिला। बट सबको लग रहा था कि आरसीबी जीतेगा, बट दिल्ली ने तो भाई तहलका मचा दिया। जैसे दिल्ली फॉर्म में आ चुका है ना, मतलब क्या ही बताएं। तो भाई आज का जो मैच होगा ये भी जबरदस्त मैच होगा, गुजरात और लखनऊ का मैच है, वन साइडेड मैच है। थोड़ा सा अगर आपने मेरा वीडियो देख लिया, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया तो ग्रैंड लीग पक्का है, पक्का आज ग्रैंड लीग जीत सकते हो पक्का। बट भाई मजा आएगा। <laughs> कल तो मैंने 50 लाख जीता था Vision11 पे, बट आज कितना जीतने वाला हूं वो आपको टेलीग्राम पे बताऊंगा, इसमें नहीं बताऊंगा क्योंकि आज का इन्वेस्टमेंट कैसा रहेगा वो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट करूंगा। बट जिस टीम से मैं लाखों करोड़ों इन्वेस्टमेंट करता हूं वही टीम मैं टेलीग्राम पे देता हूं। पहले कमेंट में आपको टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा पिन करके, आप जाना, क्लिक करना, टच करना, डायरेक्ट हमारे टेलीग्राम पे पहुंच जाओगे, कोई भी मेहनत नहीं करना होगा। और अगर लिंक वर्क ना करे, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दिया हूं, अगर लिंक वर्क ना करे तो क्या कर सकते हो, Kumar508 सर्च करना, ठीक है। जब Kumar508 सर्च करोगे नीचे भी आपको दिख रहा होगा, Kumar508 TFC सर्च करोगे आपको 1,80,000 से प्लस टेलीग्राम चैनल दिखाई देगा। मैं आपको बताता हूं मोटा मोटी कितना है, 1,85,000 टेलीग्राम चैनल दिखाई देगा, ठीक है। उसी में ज्वाइन करना, audio message, video message, winning, जो पब्लिक को पार्सल भेजता हूं, सारे पार्सल जो गिवे भेजता हूं वो सारे मैं यहाँ पे टेलीग्राम पे ही बताता हूं। तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना और मेरा विनिंग टीम भी आपको टेलीग्राम पे ही मिलेगा, तो सर्च कर सकते हो। टेलीग्राम ऐप पे जाना, Kumar508 सर्च करना, 1,85,000 का टेलीग्राम चैनल दिखाई देगा। 1 लाख लोग हमारी टीम से खेलता है, रोजाना जीतता है। और पता फुल टीम देता हूं, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी चार्ज नहीं लेता हूं। तो भाई अगर आपको भी फायदा लेना है मेरी टीम के साथ, मेरा टीम के साथ खेलना है तो आप जाओ टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, सर्च करके Kumar508 सर्च करोगे टेलीग्राम पे तो आप हमारे टेलीग्राम पे पहुंच जाओगे। और इजी तरीका है, आपको फर्स्ट कमेंट डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिखाई देगा, वहां पे भी आप क्लिक करके हमारे टेलीग्राम पे पहुंच सकते हैं। सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेसन कि भाई आप लोगों ने फर्स्ट लाइक अगर फर्स्ट कमेंट कर दिया तो आप गिव ए विनर हो। और सीएसके वर्सेस एमआई के मैच में मैंने 15 लोगों को गिव ए विनर बनाने वाला था, क्योंकि मैंने पहले बता दिया था कि हर वीडियो में 10 गिव ए विनर रहता है, लेकिन आज के इस वीडियो में आपको 15 विनर दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि चेन्नई का मैच है और चेन्नई का मैच पता है मेरे लिए बहुत फेवरेट मैच होता है, और खास करके एम एस धोनी सर। और मैंने आपको बताया था यूज करने के लिए hashtag M S M S D we love you, ये अगर आपने कमेंट में यूज किया होगा तो आप विनर हो। और देख सकते हो ये लोग 15 लोग विनर है। हर दिन 10 लोग विनर होता था, लेकिन आज 15 लोग विनर है और सबको मिला है बोर्ड का एयर ड्रॉपेस। सिर्फ एम एस धोनी सर के नाम पे मैंने 5 गिवे एक्स्ट्रा रखा था। और भाई देखा होगा चेन्नई जीता मैच, मैंने क्लियरली बोला, सब लोग बोला था कि एमआई मैच जीतेगा, लेकिन मेरा प्रेडिक्शन था कि चेन्नई मैच जीतेगा और चेन्नई के फेवर में टीम बनाओगे तो वन साइड ही जीतोगे। और भाई जिसने भी मेरा वीडियो देखा होगा, और कौन थैंक यू भाई, मैंने 15,000 का टारगेट दिया था लाइक का, आप लोगों ने 10,000 लाइक पूरा किया, धन्यवाद। 10,000 भी बहुत हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। आज भी अगर आप लोग 15,000 लाइक कर देते हो तो मजा आएगा और हम, हम कोशिश करेंगे और भी बेटर आप लोग को विन कराने का, ठीक है। तो प्लीज 15,000 लाइक कर देना। और जिसने भी फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट कर दिया वो तो विनर हो, बट जिसने नहीं कर पाया वो 5 लोग और भी विनर होंगे। तो अपना बेस्ट कमेंट जरूर करना वीडियो में, बाकी उनको बोर्ड का एयर ड्रॉपेस मिलेगा। और आप देख सकते हो मैं टेलीग्राम पे भी आपको दिखाता हूँ कि कितने लोगों को मैं दे चुका हूँ और कितने लोगों के पास पहुंच चुका है। तो भाई आप लोग भी फायदा उठाओ, क्या कमेंट करने में कोई भी पैसा नहीं लगता है, बट आप विनर बन सकते हो। और ये पता है इसकी भी प्राइस बहुत हाई है, लगभग नहीं तो 1000-1500 का ये प्रोडक्ट है और आपको 1500 का प्रोडक्ट फ्री में मिल रहा है और बिना कोई चार्ज दिए हुए, सिर्फ एक कमेंट करना है बस, आप ये विनर बन सकते हो। कमेंट जरूर करना। अच्छा भाई, ये मैच कहाँ पे खेला जाएगा पता है? नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में। तो पिच रिपोर्ट क्या रहेगा वो मैं अभी आपको समझाने वाला हूँ। बाकी प्लेइंग 11 के बारे में भी बात करेंगे कि आज का प्लेइंग 11 क्या रहेगा, क्या कोई इम्पैक्ट प्लेयर खेलने वाला है क्या, बेंच प्लेयर का कोई प्लेयर खेलेगा क्या, वो बात करेंगे। अपना प्रिडिक्शन देने वाला हूँ, हर दिन प्रिडिक्शन देता हूँ, सुपर्ब जाता है। आज भी मैं आपको प्रिडिक्शन देने वाला हूँ, ठीक है। और ऐसे ऐसे बॉलर है जिनको कोई भी अपनी टीम में पिक नहीं करा, उसके बारे में बताऊंगा कि वो कितने विकेट लेगा या कितना रन बनाएगा कौन सा बैट्समैन। बाकी लास्ट में एक फाइनल टीम भी बना के दिखाने वाला हूँ। और वीडियो वाला टीम तो मेरा बहुत ही सुपर्ब रहता है, बट आपको पता है कि अगर फाइनल टीम चाहिए तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। फर्स्ट कमेंट में टेलीग्राम का लिंक दिखाई देगा, क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हो। सबसे पहले हम लोग वेन्यू की बात करते हैं तो अहमदाबाद में ये मैच खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट बताते हैं। यहाँ पे यहाँ पे रन बनता है no doubt, but bowler friendly pitch है। यहाँ पे विकेट भी दबा के गिरता है और किसको ज़्यादा विकेट मिलता है आपको बताता हूँ। यहाँ पे इक्वल फास्ट बॉलर स्पिनर दोनों एक जैसा विकेट लेके जाता है। मतलब यहाँ पे सबके लिए कुछ ना कुछ है, बैट्समैन के लिए भी कुछ ना कुछ है, स्पिनर के लिए भी कुछ ना कुछ है, और पेसर जो फास्ट बॉलर है उनके लिए भी कुछ ना कुछ है। बट एक ऐसा बॉलर है जिसके लिए कुछ भी नहीं है, वो कौन सा है? जो कि बहुत तेज बॉलिंग करता है, जैसे उमरान मलिक जैसा बॉलर के लिए बिल्कुल ये पिच नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे फास्ट बॉलर जो है वो यहाँ पे विकेट नहीं लेता है। उमरान मलिक हो गया, जसप्रीत बुमराह हो गया, नॉर्थ नॉर्किया हो गया, ऐसे बॉलर यहाँ पे विकेट नहीं लेता है। बट जो स्लोवर बॉलर है, जो कटर बॉलर है, ठीक है, ऑफ ब्रेक बॉलर है, right arm off break, left arm off break, chinaman bowler, ये लोग यहाँ पे विकेट लेके जाते हैं। तो स्पिनर पेसर दोनों विकेट लेते हैं, स्लोवर पेसर। यहाँ पे 24 मैचेस खेला गया, सेकंड बैटिंग करने वाला 13 बार, फर्स्ट बैटिंग करने वाला 10 बार जीता है। अच्छा, चार मैच का मैं रिकॉर्ड लेके आया हूं। अगर आप देखोगे 2 मई 2023 को यहाँ पे मैच हुआ था डीसी वर्सेस जीटी के बीच में, और भाई गुजरात टाइटंस को क्या बुरी तरह हराया दिल्ली दिल्ली कैपिटल ने। मतलब यार जब से ये फ्लिप साट आया है पता नहीं क्या खा के आया है, गजब खेल रहा है भाई, खतरनाक। यहाँ पे अगर आप देखोगे दिल्ली कैपिटल पांच विकेट से जीता था, छह और पांच कितना होता है, ग्यारह विकेट, ग्यारह विकेट लिया है फास्ट बॉलर ने और दो विकेट यहाँ पे लिया है स्पिनर ने, ठीक है। जो दो मई को मैच हुआ था यहाँ पे फास्ट बॉलर का थोड़ा सा ज्यादा दबदबा था, फास्ट बॉलर ने ज्यादा विकेट लिया था और रन उतने ज्यादा नहीं बने थे। फिर यहाँ पे अगर आप देखोगे 25 अप्रैल 2023 को मैच हुआ था, इसमें गुजरात टाइटंस जीता था मैच, लेकिन यहाँ पे और यहाँ पे भी देखोगे फास्ट बॉलर को मिला है सात विकेट और यहाँ पे भी देखोगे स्पिनर को भी मिला सात विकेट। तो यहाँ पे दोनों बराबर विकेट लेके गया था, स्पिनर और फास्ट बॉलर दोनों ने बराबर विकेट लिया है। अब यहाँ पे 16 अप्रैल 2023 को मैच हुआ था, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सात विकेट लिया फास्ट बॉलर ने और यहाँ पे पांच विकेट लिया स्पिनर ने, ठीक है। तो यहाँ पे भी फास्ट बॉलर थोड़ा सा ज्यादा विकेट लिया। 9 अप्रैल को मैच हुआ था, यहाँ पे देखोगे चार विकेट लिया फास्ट बॉलर ने, चार विकेट, ठीक है। और यहाँ पे स्पिनर का थोड़ा सा बोलबाला ज्यादा था, सात विकेट लिया था स्पिनर ने। टोटल यहाँ पे देखोगे पेसर्स ने तीस विकेट लिया है और स्पिनर ने 21 विकेट लिया है, मतलब स्पिनर भी यहाँ पे दबा के विकेट लेके जाता है। तो स्पिनर भी इंपॉर्टेंट है, पेसर्स भी इंपॉर्टेंट है, स्लोवर जो बॉलिंग करता है वो पेसर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे रन भी बनता है, यहाँ पे देखोगे 177 रन बना है, यहाँ पे 206 रन बना है, यहाँ पे 204 रन बना है। सिर्फ डीसी वाला जो मैच था उसमें रन थोड़ा सा कम बना था, क्योंकि यहाँ पे पिच कोई दूसरा यूज किया गया था, आपने देखा होगा, लग रहा था खेत में मैच हो रहा है क्या पता नहीं, एकदम पूरे को पूरे स्पिनर को और पेसर्स को भी स्लोवर पेसर को हेल्प मिल रहा था। तो चलिए प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं। अगर आप देखोगे गुजरात टाइटंस की तरफ से विधिमान साहा, शुभमन गिल, हार्दिक पांड्या, डेविड मिलर, अभिनव मनोहर, राहुल तेवतिया, विजय शंकर, राशिद खान, मोहित शर्मा, नूर अहमद और मोहम्मद शमी खेलते हुए दिखाई देगा। लखनऊ की तरफ से केएल राहुल नहीं खेल रहा है, इंजर्ड है, आरसीबी का आरसीबी के साथ जब मैच था तब इंजर्ड हो गया था। बाकी मनन वोहरा खेलेगा उसके जगह। फिर Kyle Mayers, Krunal Pandya, Karan Sharma, Deepak Hooda, Nicholas Pooran, Marcus Stoinis, Krishnappa Gowtham, Amit Mishra, Ravi Bishnoi और नवीन उल हक देखने को मिल सकता है। बट मेरे को लग रहा है यहाँ पे एक चेंजेस आपको शायद आज देखने को मिले, क्योंकि सारे right arm right arm spinner है और right arm medium fast bowler है। बट इधर अगर आप देखोगे सारे राइट ही राइट ही है, तो लेफ्टी को ला सकता है, ठीक है। अगर इनमें से कोई भी खेला तो आपको अपडेट दे दूंगा। बाकी मार्कवुड को, मार्कवुड का बहुत खतरनाक एक्सपीरियंस है यहाँ पे, तो अगर मार्कवुड खेला तो इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी देख लेना, अगर मार्कवुड का मैं प्रेडिक्शन भी दिया हूँ। बाकी इधर से अगर बात करते हैं तो यहाँ पे राइटी, फिर लेफ्टी, लेफ्टी, राइटी, राइटी, तो काइल मेयर्स, क्रुणाल पांड्या दो लेफ्टी है, बाकी राइटी राइटी है, बहुत सारे राइटी है। तो यहाँ पे हो सकता है कि आज फिर से नूर अहमद इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, लेफ्ट आर्म चाइना में बॉलर है। पिछले मैच में भी मैंने बोला था नूर अहमद इंपॉर्टेंट होगा, पक्का ये विकेट लेके जाएगा। मेरा प्रिडिक्शन अगर आपने देखा होगा, स्टार्टिंग प्रिडिक्शन यही था, नूर अहमद आज मिनिमम दो विकेट लेके जाएगा। सिलेक्शन बहुत कम है, अपनी टीम में जरूर ट्राई करना, मैंने यही बताया था। तो देखा होगा नूर अहमद ने विकेट भी लिया था, तो आज भी नूर अहमद इंपॉर्टेंट हो सकता है। बाकी आज मोहित शर्मा भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, मोहित शर्मा भी, ठीक है। चलिए स्टार्स पे चलते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे गुजरात टाइटंस का जो प्लेयर है विधिमान साहा। विधिमान साहा को मैं अपनी टीम में तब रखूंगा जब लखनऊ पहले बैटिंग करेगा। अगर ये सेकंड बैटिंग किया तो विधिमान साहा मेरी टीम में रहेगा, क्योंकि सेकंड बैटिंग में क्यों ये परफॉर्मेंस करते हैं इसके पीछे रीजन बताता हूं। रन बहुत कम बनता है। वैसे अगर आप देखोगे इस ग्राउंड पे छह मैच खेला, पचपन रन बनाया, सिर्फ नौ का एवरेज है। बहुत ही खराब रिकॉर्ड है विधिमान साहा का, बहुत ही खराब। बट अभी फिलहाल लास्ट मैच इकतालीस रन का पारी खेल के आ रहा है, उसके पहले तीन मैच कंटिन्यू फ्लॉप रहा था, तीन मैच कंटिन्यू फ्लॉप था। यहां पे इकतालीस रन का पारी खेला था। क्यों खेला था मैंने उस दिन बताया था कि विधिमान साहब फ्लॉप जाएगा, यहां पे भी बोला था फ्लॉप जाएगा, यहां पे भी फ्लॉप जाएगा, गया था। बट यहां पे मैंने बताया ये नहीं गया फ्लॉप। रीजन क्या हुआ था कि रन इतने कम बने, इतने कम बने, जब बताओ दो बीस ओवर में अगर आपको सवा सौ रन बनाना होगा तो कोई भी प्लेयर फ्लॉप नहीं जाएगा भाई, वो आराम से खेलेगा। उसी तरह अगर आज गुजरात टाइटंस पहले बैटिंग करेगा, बैट फर्स्ट, तो फिर हमारे टीम में विधिमान साहा नहीं रहेगा। बट अगर सेकंड बैटिंग किया तो विधिमान साहा मेरी टीम में रहेगा, ठीक है। रिकॉर्ड बहुत ही खराब है। बाकी शुभमन गिल की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट है, सैंतीस का एवरेज इस वेन्यू पे और इकतालीस का एवरेज है लखनऊ के अगेंस्ट में, मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा। कैप्टन वाइस कप्तान भी बना सकते हो। हार्दिक पांड्या अट्ठाईस का एवरेज है, साथ में विकेट भी लिया, पांच मैच में पांच विकेट लिया, और यहाँ पे छत्तीस का एवरेज है लखनऊ के अगेंस्ट में। तो सबसे सेफ कैप्टन हार्दिक पांड्या ही है। बाकी वाइस कप्तान आप शुभमन गिल के साथ जा सकते हो। बाकी डेविड मिलर की बात करते हैं, पिछले मैच में डेविड मिलर का बैटिंग नहीं आया था। मैंने अपनी टीम में यशस्वी जायसवाल और पेडिकल को रखा था, आपने देखा होगा वन साइडेड जीते थे, वन साइडेड। मैंने अपनी टीम से डेविड मिलर को नहीं रखा था, बट आज कंफर्म बैटिंग आएगा तो आज स्मॉल के लिए ये भी बेस्ट ऑप्शन है। पच्चीस का एवरेज इस वेन्यू पे और बीस का एवरेज है लखनऊ के अगेंस्ट में। तो आज मैं ये तीन प्लेयर को अपनी टीम में रख रहा हूं फिलहाल, शुभमन गिल, डेविड मिलर और हार्दिक पांड्या। विधिमान साहा को नहीं रख रहा हूं, बट अगर विधिमान साहा सेकंड बैटिंग करता है तो मैं अपनी टीम में रख लूंगा। तो ये अपडेट आपको Telegram पे दे दूंगा, फर्स्ट कमेंट में Telegram का लिंक दिखाई देगा, क्लिक करके ज्वाइन हो जाना। अब यहाँ पे बात करते हैं अभिनय मनोहर भाई, लास्ट मैच क्या मतलब अगर देखोगे तो बैटिंग नहीं आया था, लेकिन उसके पहले 26 रन का पारी खेला था। यहाँ पे भी 42 रन का पारी खेला, यहाँ पे बैटिंग नहीं आया। जब जब मौका मिल रहा है अभिनय मनोहर परफॉर्मेंस कर रहा, तो आज जीएल में इसको जरूर ट्राई करना, जीएल में, ठीक है। बाकी तेवतिया की बात करते हैं, इसका बैटिंग ही नहीं आ रहा, तो इसको तेरह का वैसे भी एवरेज है इस वेन्यू पे। विजय शंकर की बात करते हैं, स्पिनर को बहुत अच्छा खेलता, बहुत अच्छा। अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स होता है, मतलब अगर आप देखोगे गुजरात टाइटंस का अगर टॉप ऑर्डर फ्लॉप होगा तो विजय शंकर फाड़ू परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे सकता। तो मेगा कॉन्टेस्ट में ट्राई करना, उनतीस का एवरेज इस वेन्यू पे। बाकी राशिद खान की बात करते हैं, छह मैच में ग्यारह विकेट लिया यहाँ पे अहमदाबाद में। राशिद खान छह मैच खेला है, ग्यारह विकेट लिया है और तीन मैच खेला है लखनऊ के अगेंस्ट में छह विकेट। तो आज मेरे टीम का वाइस कप्तान है। मैंने पिछले मैच में भी बोला था कि मेरा पूरा का पूरा मन कर रहा राशिद खान को वाइस कप्तान या कैप्टन बनाऊं, आप लोग जरूर बना देना। और लाइव सेशन में मैं लाइव आ जाऊंगा दो बजे। लाइव सेशन में मैंने चिल्ला चिल्ला के बोला था भाई राशिद खान को ही कैप्टन बनाना। और मैं पता हम आप लोगों को Telegram पे एक ग्रैंड लीग टीम दिए थे जिसमें रा, राशिद खान भी था, नूर अहमद भी था। पता उस टीम से लोगों ने मिनी जीएल ग्रैंड लीग जीता है, क्योंकि वहां पे मैं सिर्फ दस प्लेयर दिया था, एक प्लेयर आप लोगों को ऑप्शन दिया था और एक प्लेयर ने एक प्लेयर बहुत लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट रख के ग्रैंड लीग जीता था। तो Telegram ज्वाइन कर लेना, फर्स्ट कमेंट में Telegram का लिंक दिखाई देगा और साथ में लाइव आ जाना दो बजे। बाकी राशिद खान मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा आज के मैच के लिए। अब यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे ये तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। नूर अहमद तीन मैच खेला इस वेन्यू पे चार विकेट लिया और लखनऊ के अगेंस्ट में दो विकेट लिया, एक ही मैच खेला था दो विकेट लिया, ये तो मेरे टीम में रहेगा। फिर बात करते हैं, सिलेक्शन बहुत कम है बट मेरे टीम में रहेगा। मोहम्मद सामी की बात करते हैं, नौ मैच में तेरह विकेट लिया और ये मेरे टीम का वाइस कप्तान है। आज आज मैं हार्दिक पांड्या को कैप्टन सॉरी राशिद खान को वाइस कप्तान नहीं बना रहा हूँ, इसको बना रहा हूँ वाइस कप्तान, ठीक है। हो सकता है मैं राशिद खान के साथ भी जा सकता हूं, बट ये दोनों में से ही कोई मेरा वाइस कप्तान होगा, या तो सामी या तो राशिद खान। मोहित शर्मा आज गुजरात वन साइड जीतेगा तो शर्मा को रख लेना। आज गुजरात के ही फेवर में टीम बनाना, वन साइड ही जीतोगे। तीन मैच खेला चार विकेट लिया है, लखनऊ के अगेंस्ट में एक मैच खेला दो विकेट लिया है। आज मोहित शर्मा इंपॉर्टेंट होगा, सिलेक्शन बहुत कम है। बाकी बेंच प्लेयर में ये सारे बेंच प्लेयर है, ओडिन स्मिथ अगर खेलेगा तो इंपॉर्टेंट होगा, बाकी अगर खेला तो लाइव सेशन में इसके बारे में बताऊंगा। बाकी और मैथ्यू वेड अगर खेलेगा तो ओपनिंग करेगा। आ, साई सुदर्शन अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहा है लेकिन मौका नहीं मिल रहा है, ठीक है, मौका नहीं मिल रहा है, अगर मौका मिला तो फोड़ देगा। बाकी शिवम मावी इस वेन्यू पे उतने खास परफॉर्मेंस नहीं दिखाया, अस दयाल ने भी इतने खास परफॉर्मेंस नहीं दिखाया। अलजारी जोसेफ अगर आज खेलता है तो मैं बता देता हूँ, तीन मैच खेला इस वेन्यू पे चार विकेट लिया है। बाकी फॉरेंसिस प्लेयर को बहुत कम मौका मिल रहा है क्योंकि ऑलरेडी चार चार फॉरेंसिस प्लेयर खेल रहा है तो सबको मौका नहीं मिल पाता है, बट अलजारी जोसेफ इंपॉर्टेंट रहेगा अगर आज खेलेगा तो, ठीक है।
खेला तो रख लेना फिर। अब बात करते हैं यहाँ पे लखनऊ का जो प्लेयर है मनन वोहरा, केएल राहुल की जगह खेल रहा है। केएल राहुल अभी चोटिल है, ठीक है, इंजर्ड हो गया था, लास्ट में चौंतीस रन का पारी खेला, उससे पहले अठहत्तर रन का पारी खेला। स्मॉल लीग टीम में आप ले सकते हो उसको, मनन वोहरा के साथ जा सकते हो, अच्छा है ये पिक, ठीक है। बाकी काइले मेयर्स आज फ्लॉप जाएगा, आज फिर से मेरा जो प्रिडिक्शन है काइले मेयर्स का, जो कि आज फिर से फ्लॉप जाएगा, क्योंकि ये स्पिनर को नहीं खेल पाता है, ठीक है। अगर अगर पिच रिपोर्ट अगर ऐसा आया कि बैटिंग फ्रेंडली पिच है, अगर वहां पे घास उस दिखाई दिया, ठीक है, ठीक है, पिच में नमी दिखाई दिया, तो फिर काइले मेयर्स को मैं अपनी टीम में रख सकता हूं। बट अभी मैं फिलहाल नहीं रख रहा हूं, इस पर मैं रिस्क रिस्क क्या लेना, क्योंकि ये फ्लॉप ही जाता है, एक मैच चलता है, बाकी स्टार्टिंग के ये कंटिन्यू रन बनाया है, कंटिन्यू। अगर पहले बैटिंग किया, अगर किस्मत खराब रहा तो हो सकता है कि ये तीस चालीस रन बना दे, ठीक है, बट स्पिनर के खिलाफ नहीं चलता भाई, ठीक है। कुणाल पांड्या आज इंपॉर्टेंट रहेगा, तीन मैच खेला है गुजरात टाइटंस के अगेंस्ट में, तीन विकेट लिया है, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा और कैप्टनसी भी निभाएगा, क्योंकि अभी केएल राहुल नहीं खेल रहा है तो कैप्टनसी कुणाल पांड्या निभाएगा, लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिनर है। बाकी करण शर्मा की बात करते हैं तो करण शर्मा लास्ट मैच अगर आप देखोगे तो उतने खास नहीं दिखाया था, बट दो मैच खेला है, दो विकेट लिया है और ठीक ठाक रिकॉर्ड है, बट मैं अपने टीम में नहीं रखूंगा क्योंकि मैं गुजरात के फेवर में टीम बना रहा हूँ। दीपक हुड्डा का फॉर्म बहुत ही खराब है और तीन मैच खेला, सात रन बनाए ओनली, क्योंकि बैटिंग नहीं आ पा रहा और आ रहा तो फ्लॉप जा रहा है। निकोलस पूरन इंपॉर्टेंट होगा, हर मैच में तहलका मचा रहा है, बट आपको बता दूं इस वेन्यू पे निकोलस पूरन दो मैच खेला है, फ्लॉप रहा है, दो मैच खेला फ्लॉप रहा है। तो अगर आप विधिमान साहा के साथ जाना चाहते हो जा सकते हो, ठीक है। मार्कस स्टोनिस की बात करते हैं, आज इंपॉर्टेंट रहेगा, दो मैच में अट्ठाईस रन बनाया है, चौदह का एवरेज, एक, एक विकेट लिया, तो ये आपको बॉलिंग बैटिंग दोनों से परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई देगा। और अगर इस लखनऊ के तरफ से कोई सबसे बढ़िया खेलते हुए अगर आज कोई प्लेयर दिखाई देगा तो मार्कस स्टोनिस ही खेलते हुए दिखाई देगा। बाकी कृष्णप्पा गौतम की बात करते हैं तो लास्ट में तेईस रन बना था, एक विकेट लिया था, तो ये भी आज आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे सकता है। चलिए हम लोग जानते हैं अब ये जो तीन प्लेयर है, तीन प्लेयर में रवि बिश्नोई और नवीन उल हक को सबको ही अपनी टीम में ट्राई कर रहा है, बट नवीन उल हक को मैं अपनी टीम में तब ट्राई करूंगा जब लखनऊ पहले बॉलिंग करेगा, क्योंकि ये डेथ में बॉलिंग करता है और डेथ में आपने देखा होगा कल भी पथिराना को विकेट मिला था, उसी तरह नवीन उल हक को भी पिछले मैच में डेथ में ही विकेट मिला था, तीन विकेट, ठीक है। तो लखनऊ अगर पहले बॉलिंग करेगा तो मेरी टीम में रहेगा, और अगर सेकंड बॉलिंग किया तो फिर शायद मैं नवीन उल हक को ना रखूं अपनी टीम में, ओके, क्योंकि फिर मैं गुजरात टाइटंस की तरफ से बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्लेयर है, मैं उनको अपनी टीम में रख लूंगा, नूर अहमद को रख लूंगा। तो आप एक थोड़ा सा ये ध्यान रखना, इसलिए मैं बोलता हूँ Telegram ज्वाइन कर लेना, फर्स्ट कमेंट में Telegram का लिंक दिखाई देगा, क्लिक करके ज्वाइन हो सकता हूँ। बाकी मोहसिन खान का रिकॉर्ड उतने अच्छे नहीं है, दो मैच में एक विकेट लिया है। रवि बिश्नोई की बात करते हैं, तीन मैच में दो विकेट लिया है, बट गुजरात के अगेंस्ट में फ्लॉप है। अभी सारे प्लेयर रवि बिश्नोई, पीयूष चावला अगर आप देखोगे, बाकी <coughs> तुषार देशपांडे अभी पर्पल कैप में सबसे ऊपर चल रहा है, सबसे टॉप पे। पता नहीं यार ये लोग क्या है, हर मैच में विकेट लेके जाता है, हर मैच में। बट बिश्नोई हो सकता है कि आज फ्लॉप जा सकता है। लखनऊ अगर पहले बॉलिंग किया तो हो सकता है बिश्नोई को विकेट मिल जाए, बट सेकंड बॉलिंग में शायद आज एक विकेट लेते दिखाई दिखाई देगा, ज़्यादा नहीं लेगा। बट यहाँ पे बात करते हैं रमारियो शेफर्ड है, ठीक है, डेनियल सैम्स है, ये लोग शायद खेलेगा नहीं। क्विंटन डिकॉक अगर खेलेगा तो इंपॉर्टेंट रहेगा, रिकॉर्ड अच्छा है, सेंचुरी भी लगाया, अड़तालीस सैंतालीस रन का पारी भी खेला है, जीटी के अगेंस्ट में दो मैच खेला, अठारह रन बनाया। और कौन सा है नटखट है, मारकूट, हाँ मारकूट के बारे में मैंने बोलना ही छोड़ दिया, आपको बताता हूँ, मतलब बोलना भूल गया। मारकूट इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। जब स्टार्टिंग में पांच विकेट लिया था उसी दिन मैंने बोला था मारकूट को कैप्टन बनाने के लिए, और एक भाई ने मेगा कॉन्टेस्ट में फर्स्ट आया था, आपको पता है, एक करोड़ जीता था मेरे प्रेडिक्शन से। तो भाई आप भी जीत सकते हो, डेली मेरा प्रेडिक्शन सुनो, मैं लाइव आऊँगा दो बजे, लाइव में जुड़ जाना, ठीक है। बाकी मारकूट अगर खेला तो मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा आज के लिए, रिकॉर्ड बढ़िया है, हर मैच में विकेट लेके जा रहा है। बाकी आयुष बडोनी की बात करते हैं, अगर ये खेला तो इंपॉर्टेंट रहेगा। लास्ट में तैंतालीस रन का पारी खेला था, मैंने अपनी स्मॉल लीग टीम में आयुष बडोनी को रखा, सब लोग रखा है मनन वोहरा, बट मैंने रखा अपनी टीम में आयुष बडोनी को, ठीक है। युजवेंद्र सिंह की बात करते हैं, अवेश खान की बात करते हैं। अवेश खान हमेशा डेथ में विकेट लेके जाता है, हमेशा डेथ में विकेट लेके जाता है, लेकिन आज जीटी और लखनऊ के साथ मैच है, केएल राहुल भी नहीं है, तो मुझे लग रहा है कि गुजरात टाइटंस वन साइड ही जीतेगा, तो शायद विकेट नहीं मिलेगा। बाकी अमित मिश्रा की बात करते हैं, स्पिनर है, ठीक है, राइट आर्म लेग ब्रेक है, और अगर स्पिन को हेल्प मिलेगा तो अमित मिश्रा खेल सकता है। और अर्श ठाकुर की बात करते हैं, पिछले मैच में भी मेरी टीम में अमित मिश्रा था, आपने देखा होगा दो विकेट लिया था, उन्नीस रन बनाया था। अमित मिश्रा मेरी टीम में था पिछले मैच में, कोई भी नहीं रखा था, सिलेक्शन बहुत कम था, तो अगर स्पिनर को हेल्प मिलता तो हो सकता है मैं फिर दोबारा रख सकता हूँ। बाकी यश ठाकुर की बात करते हैं, लेकिन वो मैच लखनऊ में था, ठीक है, आज का मैच अहमदाबाद में है। अर्श ठाकुर की बात करते हैं, ये अगर देखोगे हर मैच में विकेट लेके जा रहा है, लेकिन बेंच में खेल नहीं रहा है। अब बात करते हैं प्लेयर बैटल। दीपक हुड्डा को राशिद खान ने आउट किया तीन बार, ठीक है, दीपक हुड्डा को राशिद खान ने तीन बार आउट किया है, अल्जारी जोसेफ ने दो बार। कुणाल पांड्या को सामी ने तीन बार आउट किया है और राशिद खान ने तीन बार आउट किया है। तो कुणाल पांड्या आज मुझे रिस्की लग रहा है हल्का सा। बाकी निकोलस पूरन को राशिद खान ने दो बार आउट किया है, मार्कस स्टोनिस को राशिद खान ने चार बार आउट किया है, विधिमान शाह को अमित मिश्रा ने दो बार आउट किया है। यार राशिद खान ने सबको आउट किया भाई, तो राशिद खान आज मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट हो सकता है। सारे अगर प्लेयर देखोगे राशिद खान, तो आज राशिद खान को राशिद खान को जरूर कैप्टन बनाना ग्रैंड लीग में, जरूर कैप्टन बनाना। और अगर कैप्टन बनाओगे तो ये सारे प्लेयर को आप ड्रॉप कर सकते हो। बाकी बात करते हैं विधिमान शाह को अमित मिश्रा ने आउट किया है और हार्दिक पांड्या को स्टोनिस ने तीन बार, अवेश खान ने दो बार, अमित मिश्रा ने दो बार आउट किया। प्रेडिक्शन सुन लो, हर दिन मेरा प्रेडिक्शन सुपर जाता, आज भी मैं बताता हूं। आज गुजरात टाइटंस का 80% चांस है जीतने का। कितना परसेंट चांस है?
आप लोग बताओ, 80% चांस है आज गुजरात का जीतने का चांस, और लखनऊ का ओनली 20% चांस है। तो भाई आज गुजरात टाइटंस के फेवर में टीम बनाओगे तो मैच जीतोगे। कल भी मैंने बताया था कि सीएसके ही मैच जीतेगा, 70% चांस है सीएसके के फेवर में टीम बनाओगे जीतोगे। उसी तरह मैं बता रहा हूं गुजरात टाइटंस के फेवर में टीम बनाओगे तो मैच जीतोगे। हार्दिक पांड्या आज सेफ कैप्टन रहेगा, बैटिंग से बॉलिंग से दोनों से परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई देगा। आज आपको 50 से प्लस पॉइंट देके दे, देने वाला हार्दिक पांड्या, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। थर्ड जो पॉइंट है मोहित शर्मा, रिस्की पिक है, इसको कोई भी अपनी टीम में नहीं रख रहा है, आज अपनी टीम में जरूर रखना। ये आज आपको मिनिमम दो विकेट लेते हुए दिखाई देगा। मोहित शर्मा दो विकेट लेते हुए दिखाई देगा, दो से प्लस विकेट। अगर आज मार्कवुड खेला, सुनो, अगर आज मार्कवुड खेला तो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, मिनिमम दो विकेट लेके जाएगा, आप इसको अपनी टीम में जरूर रखना मार्कवुड, ठीक है, okay. Kyle Mayers second inning में फ्लॉप जाएगा, काइले मेयर्स सेकंड इनिंग में फ्लॉप जाएगा, इसलिए मेरे टीम में नहीं रहेगा। अब बात करते हैं यहाँ पे विधिमान साहा। विधिमान साहा अगर ओपनिंग किया तो फ्लॉप रहेगा, ठीक है। विधिमान साहा अगर ओपनिंग किया, मतलब अगर गुजरात टाइटंस पहले बैटिंग किया तो विधिमान साहा फ्लॉप जाएगा। सेकंड बैटिंग में ठीक ठाक कर सकते हैं, क्योंकि सेकंड बैटिंग में क्या होता है, रन नहीं बनता है ज्यादा, तो फिर प्रेशर रहता नहीं है, फिर साहा रन बना देते हैं। बट इस वेन्यू पे साहा का रिकॉर्ड उतना अच्छे नहीं है, ठीक है। मैंने बता दिया, ये फर्स्ट इनिंग में फ्लॉप होगा, सेकंड इनिंग में नहीं, फर्स्ट इनिंग में फ्लॉप होगा। अच्छा, यहाँ पे बात करते हैं मोहम्मद सामी, राशिद खान, नूर अहमद, हार्दिक पांड्या, रवि बिश्नोई, ये पांच बॉलर है, आज आपको 10 से प्लस विकेट लेते हुए दिखाई देगा, ये पांचों बॉलर मिला के, ठीक है। मार्कस स्टोनिस आज इंपॉर्टेंट रहेगा, आपको 50 से प्लस पॉइंट देके देने वाला है। नाइन जो पॉइंट है कृणाल पांड्या भी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, 40 से प्लस पॉइंट देके जाएगा कृणाल पांड्या, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए अब टीम देख लीजिए, मैंने टीम क्या बनाया है। देखो विकेट कीपर में निकोलस पूरन है, मैंने अपनी टीम में निकोलस पूरन को रखा है। निकोलस पूरन का भी रिकॉर्ड अच्छा नहीं है इस ग्राउंड पे, बट विधिमान साहा को आप तब तब रख सकते हो, विधिमान साहा को अपनी टीम में तब रख सकते हो जब सेकंड बैटिंग करेगा। अगर गुजरात पहले बॉलिंग किया तो आप विधिमान साहा को रख लेना, क्योंकि आपको कीपिंग से पॉइंट देके चला जाएगा और साथ में रन से भी पॉइंट देके जाएगा। क्योंकि आज 80% मैं प्रेडिक्शन किया हूं कि कौन जीतेगा, जीटी, गुजरात टाइटन जीतेगा, जीटी जी सॉरी जीटी, ठीक है। अगर गुजरात टाइटन जीतेगा, जैसे मैंने कल बताया था सीएसके 70% चांस है चेन्नई जीतेगा, और चेन्नई जीता था, और ये भी बताया था कि चेन्नई के फेवर में टीम बनाओगे तो वन साइड ही जीतोगे। उसी तरह गुजरात के फेवर में टीम बनाओगे फिर विद्यमान साहा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, क्योंकि आपको कीपिंग से भी पॉइंट दे देगा, कैच लेके दो तीन कैच ले लेगा और साथ में रन से भी पॉइंट देके चलाएगा। तब आप यहाँ पे विद्यमान साहा को ले लेना अगर सेकंड बैटिंग किया, ठीक है। फर्स्ट बैटिंग में ये फ्लॉप जाते हैं फर्स्ट बैटिंग में, क्योंकि इस वेन्यू पे रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। बाकी जो भी अपडेट होगा आपको Telegram पे दे दूंगा फाइनल टीम। और पता है मैं कल 50 लाख जीता था और वही टीम आप लोगों को Telegram पे देता हूँ। मेरी टीम से लोग पता है तीन तीन लाख चार चार लाख जीतते हैं। तो पहले कमेंट में आपको Telegram का लिंक मिलेगा, क्लिक करके ज्वाइन हो जाना। अभी तुरंत ज्वाइन कर लो, पहले ज्वाइन कर लो फिर देखो। फिर बात करते हैं यहाँ पे विकेट की बैटिंग में आयुष बडोनी, डेविड मिलर और शुभमन गिल के साथ मैं जा रहा हूँ। देखो आयुष बडोनी के साथ आप मैं इसलिए जा रहा हूं क्योंकि इसका रिकॉर्ड अच्छा है और लखनऊ का हो सकता है कि टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो सकता है, ठीक है। जब टॉप ऑर्डर फ्लॉप होगा, पिछले मैच में भी बडोनी अच्छा खेला था, तो बडोनी एक आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे सकता है। बट लोग मनन वोहरा के साथ जा रहा है, अगर आप जाना चाहते हो जा सकते हो। हो सकता है कि कंडीशन के बिहाफ पे अगर बैटिंग को थोड़ा सा हेल्प मिला तो मैं अभी मनन वोहरा के साथ जा सकता हूं, बट अभी कंफर्म नहीं है। अभी मेरा जो टीम में रहेगा वो बडोनी ही रहेगा। बाकी डेविड मिलर पिछले मैच में बैटिंग नहीं आया था क्योंकि आपने देखा होगा कि रन बहुत कम बना था, साहा साहा ने ही जिता दिया था मैच, साहा ने और गिल ने। बाकी जो थोड़ा सा कसर बचा था हार्दिक पांड्या आके मैच जिता दिया था। तो डेविड मिलर का बैटिंग नहीं आ पाया, ठीक है, बट आज बैटिंग कंफर्म आएगा। बाकी शुभमन गिल इंपॉर्टेंट है, कुणाल पांड्या, स्टोनिस और हार्दिक पांड्या। इधर से देखोगे नूर अहमद है, राशिद खान है, मोहम्मद सामी है, रवि बिश्नोई है। मैं हो सकता हूं कि रवि बिश्नोई की जगह मोहित शर्मा के साथ आज मैं जा सकता हूं। मोहित शर्मा भी आज मोस्ट इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो इसके जगह मैं आज मोहित शर्मा को ले सकता हूं। बट रवि बिश्नोई और नवीन उल हक ये दो प्लेयर तब इंपॉर्टेंट होगा। मैं पहले बताता हूं, रवि बिश्नोई और नवीन उल हक ये दो प्लेयर तब इंपॉर्टेंट होगा जब लखनऊ पहले बॉलिंग करेगा, तो ये दोनों पक्का विकेट लेके जाएगा। फिर आप सेफ जाना, फिर यही दोनों को अपनी टीम में रखना, फिर आप नवीन उल हक को भी रखना और रवि बिश्नोई को भी रखना। फिर आप चाहो तो नूर अहमद को ड्रॉप कर सकते हो। बट अगर गुजरात पहले बॉलिंग किया तो यहां पे आप बिश्नोई को ड्रॉप करके मोहित शर्मा के साथ चले जाना, क्योंकि वन साइड है गुजरात जीतेगा। और आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हो, जो जो मेरा प्रेडिक्शन है ना, इससे आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हो। तो पूरा अगर आपने वीडियो देखा होगा पक्का आप आज ग्रैंड लीग पक्का जीतने वाले हो। और मैं भी छह टीम से ग्रैंड लीग खेलूंगा और आप लोग को एक से दो टीम Telegram पे दूंगा ग्रैंड लीग का, ठीक है। फर्स्ट कमेंट में Telegram का लिंक दिखाई देगा, क्लिक करके ज्वाइन हो जाना। कैप्टन मैंने बनाया हार्दिक पांड्या, सेफ वाइस कप्तान सामी को बनाया है, बट आप राशिद खान को भी बना सकते हो। इस वेन्यू पे राशिद खान का रिकॉर्ड अच्छा है और लखनऊ के अगेंस्ट में भी राशिद खान का रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है। पिछले मैच में भी राशिद खान को ही बोला था मैंने कैप्टन बनाने। बाकी अगर वीडियो पसंद आया हो प्लीज पंद्रह हजार लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
इस गेम में वित्तीय जोखिम की संभावना शामिल है और इसकी लत लग सकती है। कृपया ज़िम्मेदारी से और अपने जोखिम पर खेलें।